So hello everyone, welcome back to competition community और एनवायरनमेंट के सेक्शन में संग्राम सीरीज के अंतर्गत हम देखने वाले हैं लेक्चर नंबर थ्री। और पिछले जो सेक्शन हमने यहाँ पर जो देखे थे, दो लेक्चर जो हमने देखे थे वो काफी इंपॉर्टेंट थे बायोडायवर्सिटी से संबंधित। और एक जो टॉपिक है जो कि हमेशा आपके एग्जाम में पूछा जाता है वो है प्रदूषण, पर्यावरण, ठीक। और प्रदूषण की खासियत यह है कि जैसे बायोडायवर्सिटी का एरिया थोड़ा सा वास्ट है एज कंपेयर टू पोल्यूशन, और वहां पे एक और पार्ट आता है एनर्जी वाला पार्ट भी आपको देखने को मिलेगा जो कि एनवायरमेंट सेक्शन से पूछा जाता है। बट एनर्जी वाले पार्ट को मैं जब ज्योग्राफी वाला हम सेक्शन कवर करेंगे उस दौरान मैं आपको वहां पर करा दूंगा। तो तीन मेजर सेक्शन हमारे पास होने वाले हैं, बायोडायवर्सिटी जैव विविधता, पोल्यूशन यानी कि प्रदूषण, और हो जाएगा आपका एनर्जी यानी कि जिसको हम विशेष रूप से हम रिन्यूएबल एनर्जी यानी कि ऊर्जा के गैर परंपरागत स्रोतों के अंतर्गत हम पढ़ते हैं। तो उसको मैं ज्योग्राफी वाले पार्ट में आपको कवर कराऊंगा। मतलब वही है, पढ़े आप यहाँ, पढ़े आप वहां, आंसर आपको जहां पर आए वहां पे आपको लिखना होगा, ठीक। यहां पर हम देख रहे हैं कि प्रदूषण के अंतर्गत आपको चार पांच मेजर पोल्यूशन आपको देखने होते हैं। जल प्रदूषण को बहुत ज्यादा इन्होंने जो है तवज्जो दिया है पिछले दो तीन वर्षों के जो क्वेश्चंस हैं, लगातार जल प्रदूषण से क्वेश्चन पूछा जा रहा है। क्योंकि जल प्रदूषण एक विकराल समस्या हो चुकी है, जो हमारे पास स्वच्छ जल होता है उसकी उपलब्धता थोड़ी कम हो रही है और जल के कारण यानी प्रदूषण के कारण बहुत सारे रोग भी हो रहे हैं, तो उसमें क्वेश्चन पूछा गया। समुद्री प्रदूषण भी आपको पूछ सकता है, एक आध क्वेश्चन वहां से पूछे गए हैं। नाभिकीय प्रदूषण से क्वेश्चन आपको पूछे जा चुके हैं। ठोस अपशिष्ट तो वो तो एक अलग ही टॉपिक है, पंद्रह नंबर के क्वेश्चन दो तीन बार वहां से पूछे गए हैं, ठीक। उसके अलावा छोटे छोटे और क्वेश्चन जो होते हैं वो छोटे छोटे और जैसे तापीय प्रदूषण है, थर्मल पोल्यूशन है, वहां से भी प्रश्न आपको पूछे गए हैं। सवाल यह है कि वायु प्रदूषण से डायरेक्टली क्वेश्चन बहुत कम आया है, एक आध थोड़ा बहुत अगर आया होगा तो दो चार में मिलेगा, बड़ा क्वेश्चन यहाँ पे बना नहीं है। संभावनाएं हैं आठ पंद्रह नंबर के, चार नंबर के तो क्वेश्चन बनने ही बनने हैं, जरूर बनेगा। तो मैंने सोचा कि ये क्वेश्चन जो नहीं आया था, जो थोड़ा सा अछूता पार्ट है, इसको मैंने कवर किया हुआ है। चांसेस है वायु प्रदूषण से और उसके अंदर की चीजों से भी क्वेश्चन आपको दे सकता है। अंदर की चीजें क्या क्या होने वाली है आपको इसी क्वेश्चन में सब चीज समझ आ जाएगा। मतलब हम बड़े क्वेश्चन की ओर जब चलते हैं तो क्वेश्चन बोलेगा what is the air pollution, describe causes, यानी कि इनके क्यों कारण आपको बताना पड़ेगा, इफेक्ट्स क्या क्या प्रभाव हो रहे हैं, और इसके कंट्रोल मेथड्स यानी कि किन तरीकों से हम इसको नियंत्रित कर सकते हैं। सिंपल सी बात है, अगर दो नंबर में आएगा तो इतना सारा चीज नहीं पूछेगा, और इन केस अगर पूछ भी दिया, जैसे एक बार हुआ था पेपर सेवन पार्ट टू में क्वेश्चन पूछा था जिसमें शायद संस्था का नाम याद नहीं आ रहा है, संस्था कब बना, प्रमुख सदस्य देश पूछा था, उद्देश्य पूछा था, और कुछ था, चार चीज उसने पूछ रखा था, हेडक्वार्टर ऐसा समथिंग कुछ पूछा था। चार चीज दो नंबर में, मतलब उसमें करना कुछ नहीं था, उसका फुल फॉर्म यहाँ ऐसा कुछ था जो भी था फुल फॉर्म बता दिया, स्थापना वर्ष बता दिया, सिंपल लिख के आपने उसके ऑब्जेक्टिव उद्देश्य बता दिए और सदस्य देश आपने बता दिए। यहाँ पर अगर ये इन चारों चीजों को पूछता है कि भाई वायु प्रदूषण क्या है, इसके कारण, प्रभाव और नियंत्रण, ठीक है, तो सबसे पहले तो हम समझ लेते हैं इसको। चार नंबर के लायक मैं आप लोगों को बता दूंगा, दो में भी आप क्या कर सको, कट शॉर्ट अपन आराम से कर सकते हैं।
फिलहाल यहाँ पर मैं चलता हूँ, इसको फोर मार्क्स के लायक, चार नंबर के लायक मैं यहाँ पर आपके साथ डिस्कस करता हूँ, बताता हूँ मैं, है ना। दो नंबर के पहले हम डेफिनेशन में देख लेते हैं कि अगर आसान से सिर्फ पूछता है कि वायु प्रदूषण क्या है, परिभाषित करें, तो हमारे पास क्या होना चाहिए। तो यहाँ पर सबसे पहले वायुमंडल की गैसों के विभिन्न घटक, मतलब आपको पता है कि जो एटमॉस्फेयर होता है उसमें अलग-अलग आपको लेयर्स आपको देखने को मिलेंगे, ठीक है। ये अलग-अलग जिसको स्फेयर्स हम कहते हैं, ट्रोपोस्फेयर, आपका थर्मोस्फेयर, आपका जो नीचे जो जहां पर समताप मंडल होते हैं इसको हम लोग बोलते हैं स्ट्रेटोस्फेयर एंड ऑल। तो ऐसे अलग-अलग जो घटकों में आदर्श स्थिति में, यानी कि जब कंडीशन आपका आइडियल हो, नॉर्मल हो, ठीक है, ऐसी सूरत में, ऐसी स्थिति में रासायनिक रूप से, याद रखना केमिकली ये जो परिवर्तन होगा वो रासायनिक रूप से होने वाला अवांछनीय, अवांछनीय का मतलब जो रहता है कि अनडिजायरेबल, मतलब जो हमको नहीं चाहिए, जो हमको नहीं चाहिए, अनडिजायरेबल जो आपका परिवर्तन होगा, चेंजेस जो होगा, उसे ही हम क्या कहते हैं, वायु प्रदूषण कहते हैं। अच्छा, साथ में ये किसी न किसी रूप में क्या करता है, दुष्प्रभावित करता है, अवांछनीय तो है ही, और ये इफेक्ट भी कैसा होता है इसका, बैड होता है। तो इस प्रकार होने वाले परिवर्तन, मतलब एक्चुअली वापस रिवर्स चलते हैं, ऐसा अवांछनीय प्रभाव जो किसी न किसी रूप में वायु को या हम लोगों को, जो उसका कहीं ना कहीं किसी न किसी रूप में डायरेक्टली इनडायरेक्टली जिसको हम कंज्यूम करते हैं उसको प्रभावित करे, इस प्रकार का अवांछनीय परिवर्तन वातावरण में या वायुमंडल में जो है वो कहलाता है वायु प्रदूषण। वायु प्रदूषण क्या है और इसकी क्या-क्या कारण और प्रभाव नियंत्रण की विधि, आइए इस पर भी हम चर्चा कर लेते हैं, ठीक है। चार नंबर का जब प्रश्न आएगा तो सिंपल एक लाइन में पहले तो आप डेफिनेशन आपने बता देना है, बता देना है कि वायुमंडल में या वायुमंडलीय अवस्था में होने वाला अवांछनीय परिवर्तन, एकदम एक लाइन में, क्योंकि आपको चार नंबर में सारी चीजें अगर लिखनी है, क्या-क्या लिखनी है आपको बेटा, यहाँ पे कारण भी लिखने, प्रभाव भी लिखने, नियंत्रण, अगर सब चीज लिखनी है तो इसके लिए हम कह रहे हैं एकदम एक लाइन में वायुमंडल में होने वाला अवांछनीय परिवर्तन, एकदम simple, undesirable changes in atmosphere, पहला लाइन ये क्या है आपने बता दिया। फिर हम चलेंगे किसमें, इसके कारण में चलेंगे, प्रभाव में और नियंत्रण में, है ना। कारण, कॉजेस, इसके बाद हम चलेंगे प्रभाव, इफेक्ट, उसके बाद है नियंत्रण, कंट्रोल्स, क्या क्या कंट्रोल करी जा सकती है। इसको केवल आपको ना देखिए चार नंबर में ठीक है सिक्स लाइंस आपके पास होंगी, तो किसी को दो लाइन किसी को एक लाइन ऐसे करके अपने को यहाँ पे फिनिश करना होगा। फिलहाल मैं इसको केवल एक एक लाइन में यहाँ पर बताने वाला हूँ। पहले इसकी डिटेल देख लेते हैं और वही डिटेलिंग से ही हम छोटे आंसर्स आपके लिए निकाल के लेके आएंगे। कुछ चीजें ऐसी रहती है ना कि आप बड़े को याद रखें, बड़े से आप छोटा निकालें। कुछ चीजें ऐसी रहती है कि आप छोटे को याद रखें, केवल की पॉइंट याद रखें, की पॉइंट से फिर आप उनके विस्तार जो है वो कर सकते हैं। आइए हम इसको पहले बड़े से देखते हैं। पहले हम यहाँ पर चलते हैं, कारणों की हम चर्चा करेंगे, फिर उन कारणों को क्या हम एक लाइन में समेट सकते हैं वो हम देख लेते हैं। यस, तो कारण यहाँ पर दो आपको देखने को मिलेंगे। पहला जो होगा वो होगा आपका प्राकृतिक, यानी कि जिसको हम कह सकते हैं नेचुरल रीजन, और दूसरा जो होता है वो होता है बेटा आपका ह्यूमन, यानी कि मानवीय। और एकदम आसान सी बात है, प्राकृतिक जो कारण होंगे ना वो उतने खतरनाक नहीं होंगे। रीजन इज that कि प्रकृति अपने आप को सस्टेन कर लेती है, समझ आ रहा है? प्रकृति जो है उसमें स्वनियंत्रण यानी कि सस्टेन करने की क्षमता होती है, उनकी कैपेसिटी होती है। किंतु मानवीय जो कारक होते हैं वो सस्टेनिंग आप छोड़िए, मानव को आप कैसे कंट्रोल करेंगे, मतलब आप उनको कैसे बोलेंगे कि आप ये चीज करें, ये चीज ना करें, इसका उत्सर्जन कम करें, इसका उत्सर्जन ज्यादा करें एंड ऑल। आप कह सकते हैं, आप उनको सलाह दे सकते हैं, आप उन पर प्रतिबंध भी लगा सकते हैं, किंतु करना ना करना वो तो केवल मनुष्य के हाथ में है। उदाहरण के तौर पे जब हम आ, देखते हैं लाइक पब्लिक प्लेसेस रहता है, वहां पर बड़े-बड़े साफ मोटे अक्षरों में लिखा होता है यहाँ पर पेशाब करना मना है, लोग वहीं पे जाके करते हैं। और उसको छोड़िए, बीड़ी सिगरेट एंड ऑल, उसके क्लियर लिखा रहता है, उसके डिब्बे में मेंशन होता है कि भाई ये जो तंबाकू है या सिगरेट है ये जानलेवा है शरीर के लिए, कैंसर हो सकता है, बट स्टिल लोग ले रहे हैं, खरीद रहे हैं, पी रहे हैं, मतलब पता है उसके बावजूद हम उसको कंज्यूम कर रहे हैं। तो समस्या ये है ना कि हमको सब चीज पता है, उसके बावजूद हम उसको कंट्रोल नहीं कर पा रहे। तो ये जो विधि होती है या, या ये जो कारण होते हैं ह्यूमन मानवीय कारण, ये खतरनाक होते हैं। अब जैसे हम यहाँ पे देख लेते हैं प्राकृतिक कारणों में क्या हो सकते हैं, ज्वालामुखी यानी कि वोल्केनो हो सकता है बेटा आपका, ठीक है, वनाग्नि यानी कि जो जंगलों में लगने वाला आग है जिसको दावानल भी कहते हैं, फॉरेस्ट फायर, जंगलों में लग जाती है ना आग, तो भाई वहां से भी आग लग रहा है, आग लग रहा है, धुआं उठ रहा है। आप एक ही चीज याद रखना, वो हर घटना, वो हर घटना जिससे क्या निकले, धुआं निकले, एकदम एक लाइन में भाई, एक लाइन में बस, वो हर, बस इतना याद रखना, वो हर घटना, वो हर एक्टिविटी, वो हर इंसिडेंट जहां पर धुआं निकल रहा है, स्मोक का फॉर्मेशन हो रहा है, वो कारण बनेगा वायु प्रदूषण का। कोहरा यानी कि इसको हम जानते हैं स्मॉग के रूप में, याद रखना, ये काफी इंपॉर्टेंट होता है। अब देखिए इसी में एक क्वेश्चन आया था जिसकी हमने बात करी थी, एक फोटोकेमिकल स्मोक, प्रकाश रासायनिक धुंध, ये एक क्वेश्चन आया था केवल 8 नंबर का, बाकी ऐसा कुछ आया नहीं था। तो आप लोगों को इसके बारे में पूरा याद रखना पड़ेगा किससे किससे मिलकर बनता है। ये आपका स्मॉग प्लस फॉग, दोनों को हमने मिला दिया तो बन गया आपका स्मॉग। तो इस प्रकार से इन चीजों को याद रखनी है। परागकण जो फूलों के अंतर्गत रहते हैं, जहां से निकलते हैं, छोटे छोटे बहुत सारे आपके पार्टिकल्स आते हैं, वहां से हो जाएगा। उल्कापात ये तो बहुत कम होता है, जो आपके मेट्रॉइड्स वगैरह जो रहते हैं, जो ऊपर से आते हैं जनरली आकाशीय उल्कापिंड जिनको हम कहते हैं, उनसे आपका होता है, लेकिन ये बहुत कम मात्रा में होता है। और हमने कहा ना कि इसको सस्टेन किया जा सकता है, ये खतरनाक कम होता है। क्वेश्चन यह भी पूछ सकता है कि कितने प्रकार के होते हैं, तो इसको आप लोग जरूर याद रखना, प्रकार भी आपको पूछा जा सकता है। तो ये हो गया आपका नेचुरल यानी कि प्राकृतिक।
आपका मानवीय में हम देखते हैं तो मानवीय में बेटा सबसे खतरनाक तो वनोन्मूलन, यानी कि आप जैसे जंगलों को कटाई करेंगे वायु प्रदूषण बढ़ेगा। बोले सर ये बात तो समझ नहीं आई, जंगलों को कटाई करने से, वनों को काटने से इतना समझ आता है कि हाँ हमारे लिए जो है लाइक गर्मी ज्यादा बढ़ जाती है, या हम यूं कहें कि हमको लाइक बारिश हमारे लिए कम हो पाती है। सर ये वायु प्रदूषण कैसे होता है? तो जो डिफॉरेस्टेशन होता है ना, उस दौरान बहुत सारे गैसेस का एमिशन होता है, लकड़ियां जो रहती हैं वहां से गैसेस एमिट होती हैं, वो भी कारण बनता है। तो जो एक संस्था है ना आर ई डबल डी, या जिसको हम लोग जानते हैं रेड प्लस, वो इसी को ही रोकथाम करती है, वनों के उन्मूलन के खिलाफ जो है वो कार्य करती है, डिफॉरेस्टेशन के अगेंस्ट जो है वो काम करती है। कारखाने भैया ये तो बहुत बड़ा रीजन है, फैक्ट्री, मतलब इतना बड़ा जो आपका फैक्ट्री और इंडस्ट्री, यहां से जो निकलने वाले धुएं हैं विभिन्न प्रकार के, स्पेशली आपके थर्मल पावर प्लांट्स जिसमें आपका कोयले का दहन होता है, थर्मल पावर प्लांट्स, आपके स्टील एंड आयरन इंडस्ट्री से जितने मेटलर्जिकल इंडस्ट्री सब के सब। इसके अलावा परिवहन, ट्रांसपोर्टेशन, भाई साहब मतलब चलो मैं बोलूं इंडस्ट्री तो गांव में मिलेगी भी नहीं, ना के बराबर है, हर गांव में तो इंडस्ट्री मिलेगी नहीं, हर गांव में तो गाड़ी मिलेगा। भले ही वायु प्रदूषण, सॉरी, भले ही आपका आ, ये जो प्रदूषण करते हैं बाइक्स के द्वारा, आ, कार के द्वारा या प्लेन के द्वारा, जहाजों के द्वारा, ठीक है लिमिटेड है, इनके रूट लिमिटेड है, इनकी मात्रा, बट संख्या तो बहुत सारे हैं ना, इतने ज्यादा नंबर्स में है, क्योंकि इंडस्ट्री तो चलो एक पूरे शहर में आप 10-15 इंडस्ट्री ले लो, कुछ ऐसे शहर है जहां पे इंडस्ट्री भी नहीं मिलेगी, लेकिन बाइक, गाड़ी, कार ये तो सबके यहाँ है, तो इनकी वॉल्यूम ज्यादा हो जाती है, इसलिए आपका ट्रांसपोर्टेशन भी क्या है, एक बहुत बड़ा कारण है, ठीक है, एक मेजर रीजन। ताप विद्युत गृह ये मैंने बता दिया ऑलरेडी, थर्मल पावर प्लांट, कृषि कार्य, यस एग्रीकल्चर करते हैं, वहां से भी वायु का प्रदूषण होता है। बोले सर एग्रीकल्चर में कैसे गजब करते हो सर, इंसान खेती करना छोड़ दे क्या, इंसान जो है वो खाना खाना छोड़ दे क्या, ऐसे कैसे? जी नहीं। क्या होता है ना, जनरली हम कृषि करते हैं, देखो कृषि से जुड़ा हुआ है इसलिए हमने कृषि लिख दिया है। आपने कई बार सुना होगा ठंड ऋतु में जनरली पंजाब, हरियाणा, दिल्ली वाले क्षेत्र में क्या होता है, बहुत ज्यादा आपका पराली जलाते हैं लोग, धान का जब ठूठ बच जाता है तो उसको जलाते हैं। क्यों जलाते हैं भाई? देखो जलाने के पीछे का उनका लॉजिक ये नहीं रहता कि उनको वायु प्रदूषण करना है, उनका लॉजिक ये रहता है कि भाई उस क्षेत्र में हम पराली जलाने के बाद खेतों को उपजाऊ बनाएंगे। बोला ठीक है, अच्छी बात है, लेकिन वो जो जलने के दौरान जो आपका वायु आ जाता है, मतलब जो धुआं ब्लैक काला काला आपको जो शहरों में आ जाता है, फिर वो जब फॉग बनाएगा, जब स्मॉग बनाएगा, वो काफी डेंजरस होता है। तो रीजन इज दैट किसके कारण हो रही है, कृषि कार्य। वैसे ही माइनिंग में आपको मिलेगा, केमिकल आपके एजेंट्स है वहां पर मिलेगा, अग्नि शस्त्रों का प्रयोग बहुत सारे हम लोग लाइक आपने देखा होगा मिसाइल वगैरह यूज करते हैं, टेस्टिंग वगैरह करते रहते हैं, है ना। आपके बहुत सारे आपके लाइक आपने देखा होगा डीआरडीओ के अंतर्गत टेस्टिंग करा जाता है, इसरो भी जो अपने रॉकेट्स वगैरह जो बनाती है, लॉन्च करती है, उस दौरान भी बहुत बड़े मात्रा में आपने देखा होगा कि नीचे से इतने मतलब गैस का गुबार दिखता है, धुओं का गुबार दिखता है। तो ये सारी की सारी चीजें क्या करती हैं, वायु को प्रदूषित करती हैं। ये सब आपके कारण हो गए। आतिशबाजी, इसको कैसे भूल सकते हो, फायर क्रैकर्स, भाई दिल्ली गवर्नमेंट तो, सुप्रीम कोर्ट तो सीधा सीधे इस पे बैन लगाती है ना। तो जितने भी ये सब चीजें, ये सब सोर्सेज हैं, कारण है कि वायु क्यों प्रदूषित हो रही है। यहां पर एक और लाइन चाहें तो आप भूमिका बनाते हुए या इसको कंक्लूड करते हुए लिख सकते हैं कि विकासशील देशों ने अनेक डेवलपमेंट के साधन अपनाने के लिए जो है वायु प्रदूषण उत्सर्जित करने वाली चीजों का उपयोग किया है और ये हमारे लिए कहीं ना कहीं हानिकारक है। ठीक, अब इन्हीं में से कुछ पॉइंट चुनिंदा आप उठा के सीधे सीधे यहां पर आप डाल सकते हैं। कारण में आप यहां पर बता दीजिएगा कि भाई कारण में हमने क्या क्या बता दिए, आप इसको दो लाइन में बता देना। प्राकृतिक, चूंकि चार नंबर का है तो आपको एक्सप्लेन नहीं करना है, केवल आपको लिखना है मानव जनित, प्राकृतिक मानव जनित। तो प्राकृतिक में आपने बता देना है बेटा क्या क्या बताया आपने, दावाग्नि बताया, दावानल जंगल में लगने वाली आग, वनाग्नि बोला था जिसको हमने, ज्वालामुखी आपने कहा था, ज्वालामुखी आपने कहा था, ठीक है ना। इसके अलावा आपने क्या लिखा था, इसके अलावा जो आपने यहां पर बताया था कोहरा है, परागकण है एंड ऑल, ठीक है। कोहरा यानी कि प्रकाश रासायनिक धुंध, ये ऐसा तीन चार नाम आपने लिख देना है। फिर मानव जनित में अपन चलते तो यहां पर हमने देख लिया था ट्रांसपोर्टेशन यानी कि परिवहन, परिवहन, फैक्ट्री, उद्योग, कारखाने, ठीक है, ताप विद्युत गृह और आपका पटाखे, क्रैकर्स, आतिशबाजी एंड ऑल। जितना याद आ रहा है तीन चार अपने को लिख के यहाँ पे छोड़ देना बस। देखो चार नंबर के लायक इतना ही करना है, और आ सकता है भाई चार नंबर में क्यों नहीं आ सकता, ये चारों चीजों को पूछ सकता है, मैंने बताया दो में भी पूछ सकता है, दो में आप केवल दो दो नाम लिख के छोड़ देना, इतना बाइफर्केट करने की भी जरूरत आपको नहीं पड़ेगी। आइए प्रभाव क्या क्या इस पे हो सकते हैं उसकी चर्चा करते हैं, इससे किनको किनको प्रभावित होगा। सिंपल है अगेन, प्रभाव आपको तीनों को होगा, मनुष्य को होगा, जीव जंतुओं को होगा, पेड़ पौधों को होगा, ठीक है ना, तीनों को ये प्रभावित करेगा। कैसे कैसे प्रभावित करेगा इसको भी हम यहाँ पे समझते हैं। अच्छा, यहाँ पर एक और जो चीज है अपन डिस्कस कर सकते हैं, ये प्रदूषक भी ना दो प्रकार के होते हैं, हालांकि इतना समय नहीं होगा या इतना आपके पास स्पेस नहीं होगा कि आप इसको करें, बट क्वेश्चन आपको यहाँ पर चूंकि वायु प्रदूषण पढ़ रहे हैं तो टाइप्स ऑफ पॉल्यूटेंट भी आपको याद रखना होगा। पॉल्यूटेंट्स, प्रदूषकों के प्रकार, प्रदूषकों के प्रकार क्या क्या हो सकते हैं बेटा, टाइप ऑफ पॉल्यूटेंट्स। जैसे आप यहाँ पे चलिए तो आपको जो देखने को मिलेगा, एक होता है प्राइमरी और एक हो जाएगा आपका सेकेंडरी। सेकेंडरी ये एक्स्ट्रा फैक्ट्स है ना जो मैं थोड़ा सा बता देता हूं मैं, प्रदूषकों के प्रकार है ना, क्योंकि चूंकि ये वाला पार्ट आया है तो इसलिए ये एक्स्ट्रा फैक्ट्स है। तो प्राइमरी में वो पॉल्यूटेंट्स, प्राथमिक में वो प्रदूषक जो सीधे एनवायरनमेंट को नुकसान पहुंचाते हैं, सीधे डायरेक्टली, उसको हम क्या बोलते हैं, प्राइमरी पॉल्यूटेंट। जैसे उदाहरण के तौर पे आप देख सकते हैं अमोनिया NH3, सल्फर डाइऑक्साइड, ठीक है। वहीं आप सेकेंडरी में चले जाओ तो अमोनियम NH4 हो जाएगा, सल्फर ट्राइऑक्साइड, ये आपके मतलब एक एक ऐसे एजेंट जो पोल्यूटेंट नहीं है वो इन प्रदूषकों के साथ मिलते ही क्या बना लेते हैं, सेकेंडरी पोल्यूटेंट बना लेते हैं। PAN peroxy acetyl nitrate, ये सब के सब क्या है तुम्हारे द्वितीयक प्रदूषक हैं। क्या है ये, द्वितीयक प्रदूषक, ठीक है। आइए आगे बढ़ लेते हैं। अब हम देखते हैं प्रभाव, ठीक। तो ये एक्स्ट्रा फैक्ट्स था ना, ये एक्स्ट्रा पार्ट था ये, इसको आप लोग याद रखिएगा, it was a extra facts, extra part. आइए यहां पर चलते हैं, हवा में अवांछित गैसों की उपस्थिति, मतलब क्या-क्या जो है वायु प्रदूषण को मतलब वायु प्रदूषण से क्या-क्या चीजें प्रभावित होती हैं। तो सबसे पहले आपने किनको किनको तो वो आप बता देना, तो बताना कि सर मनुष्य को, ह्यूमंस को होगा, पशुओं को होगा, पक्षियों को होगा और पेड़ पौधों सभी को होता है, ठीक है। अब जनरली इसमें हम कॉमन डिसीज हम लोग यहां पर ले लेते हैं। इसमें जैसे कि क्या-क्या हो सकता है अपने को, दमा, सर्दी यानी कि कोल्ड हो सकता है, कोल्ड हो सकता है, कफ हो सकता है। अरे सबसे ज्यादा ठंडी में तो होता है ना, क्योंकि पूरा चोक कर जाता है हमारे बॉडी को, ठीक। इसके अलावा यहां पर आपका अंधापन, यस, ब्लाइंडलीनेस भी हो सकता है भाई, इंसान यहां पे अंधा हो सकता है। सर वायु प्रदूषण से अंधे का क्या क्या होता है ना, जब धूल के कण बहुत बड़े मात्रा में आए या आपके आंख में घुस जाए या ऐसे जगह पे इफेक्ट करे कि आपके रेटिना को ही खराब कर दे, आइरिस में घुस जाए, आंख के अंदर वाले पार्ट को पूरा डिफेक्ट कर सकता है वो, तो ऐसे केसेस में इंसान अंधा भी हो सकता है, ठीक है ना। श्रवण शक्ति कमजोर, कान में अगर जोर से हवा पड़ा कुछ और हुआ, स्किन डिसीज हो सकता है, त्वचा से संबंधित रोग हो सकता है। ये सारी की सारी चीजें यहां पर होंगी। ये मानवों पर होने वाले प्रभाव है, पशु पक्षियों पर होने वाले प्रभाव है। इसके अलावा अगर यहां पर हम बात करते हैं, है ना, ये सब तो चीजें होंगी ही होंगी। इसके अलावा सीधा सीधा ये रेस्पॉन्सिबल होता है आपका एसिड रेन के लिए, अम्लीय वर्षा। अब एसिड रेन में क्या क्या चीजें बेसिकली होती है आप देख सकते हैं, जैसे कि आप सबको पता है, ये सल्फर के साथ जब आपका ऐड होता है तो बनाता है बेटा H2SO4। वहीं जब ये नाइट्रोजन के साथ ऐड हो जाता है तो ये बनाता है HNO3, मतलब नाइट्रिक एसिड और आपका ये सल्फ्यूरिक एसिड। ये दोनों क्या करता है, अम्लीय वर्षा के रूप में। अब अम्लीय वर्षा क्या होता है इसको भी आप वहीं पे चाहें तो डिफाइन कर सकते हैं, है ना, यानी कि जल के साथ सल्फर की ऑक्साइड और जल के साथ नाइट्रोजन के ऑक्साइड आपस में मिलते हैं और एसिड का निर्माण करते हैं, सल्फ्यूरिक एसिड और नाइट्रिक एसिड, जो विशेष रूप से जीव जंतुओं के त्वचा को प्रभावित करते हैं। बिल्डिंग्स का कलर जो रहता है उसको पीलापन लेकर आते हैं। ताजमहल को पीलापन होने का जो रीजन है, जो कारण है वो ये है। तो ऐतिहासिक इमारतों को क्या करना, नुकसान पहुंचाना, पेड़ पौधों को नुकसान पहुंचाना, ये सब क्या है, इसके प्रमुख प्रभाव हैं, इसके इफेक्ट हैं। तो ये सब बेसिक चीजें आपने देखी जिससे वायु प्रदूषण के कारण क्या होता है, ये प्रभावित होता है। सबसे ज्यादा इंसान और उसके बाद फिर ये चीजें प्रभाव में आपने यहाँ पर चीजें को बता दी। अब यहाँ पर सेम आपको प्रभाव लिखना है तो आप बता दीजिए, प्रभाव में आप लोग लिख सकते हैं सिंपल, यहाँ पर दमा है, है ना, आपका खांसी है, सर्दी और अम्लीय वर्षा, क्योंकि आपको ज्यादा एक्सप्लेन करने की जरूरत नहीं है, या अम्लीय वर्षा में वृद्धि, आप ऐसा लिख के अपन फिनिश कर देना, दैट्स इट. इसके अलावा और कुछ करना का नहीं है। फिर हम चलते हैं कंट्रोल टूल्स पे, यानी कि नियंत्रण विधियों पे। तो किन किन चीजों से हम इसको नियंत्रित कर सकते हैं, ठीक है। तो नियंत्रण जो विधियां होती है काफी इंपॉर्टेंट होती है, चूंकि नियंत्रण विधियों से भी डायरेक्टली बड़े क्वेश्चंस आपको यहाँ पर पूछे जा सकते हैं, मतलब सीधे सीधे बड़ा क्वेश्चन यहाँ पर नियंत्रण विधि से ही बनाया जा सकता है। आठ नंबर का क्वेश्चन सीधा कंट्रोल टूल पे दे सकता है, इसके लिए आप बिल्कुल तैयार रहें। तो नियंत्रण विधियां बहुत सारी होती है देखो, और नियंत्रण कुछ है नहीं यार, एकदम सिंपल सी बात है। मैंने हमेशा कहा है, जो कारण होते हैं ना उसको अच्छे से याद रख लो तो नियंत्रण पता चल जाएगा, और यदि नियंत्रण पता है तो आपको कारण पता चल जाएगा। जैसे उदाहरण के तौर पे कोरोना लीजिए, जिसको आपने देखा भी है, फील भी किया है। कोरोना हुआ, कोरोना के कारण क्या क्या थे, क्यों कोरोना हो रहा था, मतलब ठीक है बेसिक कारण वो बैट से आया, कहीं दूसरे जगह से लोगों ने ये वो, तो फैल क्यों रहा था, या ऐसे कौन लोग थे जिनमें कोरोना का प्रभाव आपको ज्यादा देखने को मिला था। तो भाई सिंपल सी बात है, बोल रहे थे कि जो लोग मास्क नहीं पहनते, जो लोग सैनिटाइज नहीं करते, ठीक है, जो लोग भीड़ भाड़ वाली जगहों पे बार बार आना जाना करते हैं, क्वारंटाइन नहीं रहते, ठीक, ऐसे लोगों को ज्यादातर हो रहा था। तो नियंत्रण क्या करें भाई, मतलब है ना भैया, ठंडा खाना पीना, एसी में रहना एंड ऑल, ये सब क्या थे, प्रमुख कारण थे। ऐसे लोगों को जल्दी पकड़ रहा था। ठीक है, पकड़ने को तो लोग घर में थे उनको भी पकड़ रहा था, बट ये ज्यादा सेंसिटिव लोग थे। तो नियंत्रण क्या बोला गया कि भाई आप बार बार हाथ सैनिटाइज करें, फेस मास्क का प्रयोग करें, साबुन से हाथ धोएं, आप जो है लाइक भीड़ भाड़ वाली जगहों से बचें, ठीक है। ये सब क्या थे, तरीके थे जिससे हम क्या कर सकें, इसको कंट्रोल कर सकें। तो सेम यहां पर आपने कारण पढ़ लिए हैं, अब हम कारण के बाद हम चलते हैं सीधा नियंत्रण। तो सबसे पहले तो ये याद रख लेना कि वायु प्रदूषण को नियंत्रण करने के लिए 1981 में एक एक्ट लेकर आ गया, 1981 में एक एक्ट पारित हुआ, इसे बोला गया वायु प्रदूषण नियंत्रण अधिनियम। याद रखना, क्या बोला गया इसको, वायु प्रदूषण नियंत्रण नियंत्रण अधिनियम, एयर पोल्यूशन कंट्रोल एक्ट या प्रिवेंशन एक्ट 81 में लेकर आया गया। इसके लिए क्या क्या चीज किया जाना चाहिए, तो नंबर वन जो कहता है, फर्स्ट ऑफ ये कहता है।
कि कारखानों को शहरी क्षेत्र से दूर स्थापित किया जाए। सबसे पहला बात, आपको लग रहा होगा सर दूर तो होता है, बेटा ऐसा नहीं है। आप बहुत सारी एरिया आप जाके देखें जहां पर बिल्कुल शहरों के आसपास ही कारखाने आपको मिलेंगे। आप जैसे रायपुर चले जाएं, आप धमतरी चले जाएं, आप बिलासपुर चले जाएं, एकदम सिटी के लगा हुआ है यार, बहुत सारे रेसिडेंशियल एरियाज होते हैं, लगे होते हैं। मतलब लोगों को लगता है ठीक है ना, एक किलोमीटर दूर ही तो है, दो किलोमीटर दूर तो है। भाई एक दो किलोमीटर नहीं होता दूर, कम से कम पंद्रह बीस किलोमीटर, बिल्कुल उनके बीच पंद्रह बीस किलोमीटर के गैपिंग होना चाहिए प्रॉपर एक प्लांटेशन। जैसे मैं आपको बात करता हूं भिलाई का, मैं एक एग्जांपल दूंगा, मैं भिलाई स्टील प्लांट का एग्जांपल दूंगा, बीएसपी का। इतना बड़ा कारखाना है किंतु पेड़ पौधे इतने सारे लगा रखे, इतना सारा प्लांटेशन कर रखा है इन्होंने, क्योंकि ये भी एक नियंत्रण टूल होता है। तो इतने सारे पेड़ पौधे लगा रखे हैं कि वहां से उठने वाला जो ब्लैक काला धुआं रहेगा, ये जो पार्टिकल्स होते हैं वो जनरली घरों में आपको नहीं के बराबर, मतलब बहुत कम देखने को मिलते हैं। मैंने तो नहीं देखा है, जितना मैं रहा हूं, मैं देखा हूं, मैं घुमा हूं भिलाई को, मैंने नहीं देखा है। बट वहीं अगर मैं धमतरी गया हूं, मैं रायपुर गया हूं, कोरबा गया हूं, वहां पर अगर आप देखोगे तो पूरा मतलब जैसे उस एरिया में जाओगे तो पूरा बॉडी आपका वैसा कपड़ों में या घर की छतों पर पूरे ब्लैक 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 पार्टिकल्स आ जाते हैं। तो ये एक तरीका होता है कि अच्छा, इसमें एक और चीज हम यूज करते हैं, एक तो चिमनी को हम क्या करते हैं, ऊपर लगाते हैं, है ना, चिमनियों को हम अधिक हाइट पर लगाते हैं, ठीक है। इसमें फिल्टर याद रखना, ये फिल्टर क्या चीज है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये आपका चार नंबर का भी क्वेश्चन आ सकता है कि कारखानों में इसको कंट्रोल करने के लिए किस प्रकार के फिल्टर और क्या यूज करते हैं। तो इसका नाम होता है बेटा ई एस पी, याद रखना। ये तो व्यापम में क्वेश्चन भी पूछा गया आपको, क्या बताया मैंने, ई एस पी बोले तो सर इलेक्ट्रोस्टैटिक, इलेक्ट्रोस्टैटिक प्रेसिपिटेटर, यानी कि इसको बोलते हैं स्थिर वैद्युत, स्थिर वैद्युत अवक्षेपक। ये आप लगा दीजिए। बोले सर ये क्या करेगा, ये बहुत बेसिक साइंस है ये। जैसे कई बार क्या होता है, मैं बता रहा हूँ, ये देखो आप ऐसे पीछे से ऐसे रगड़िए, ठीक है, या ऐसे हाथ से ऐसे रगड़िए और थोड़ी देर बाद आप ऐसे उठा लेना, ये देखना ऐसे धूल के कण क्या होते हैं इसमें देखो चिपक जाते हैं। हो सकता है आपको दिखेगा, मे बी नहीं दिखा तो कर लेना बेटा, दिख जाएगा। या समटाइम्स ऐसा होता है, आपने देखा होगा काफी देर तक जब आप बैठे रहते हैं सोफे में एकदम ऐसे, जैसे अभी आप वीडियो देख रहे होंगे, ये ऐसे एकदम पैर वैर फैला के बैठे होंगे और कभी इधर कभी उधर कभी ऐसे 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 कर होंगे। थोड़ी देर बाद जब आप उठेंगे, लोहे का या कुछ ऐसा आइटम को पकड़ेंगे, ऐसे चट से ऐसा करंट लगता है। रीजन इज दैट आपके बॉडी में लाइक वो बन जाता है, स्टैटिक करंट जो है वो क्रिएट हो जाता है। तो वो जैसे ही सर्कल या साइकिल पूरा करता है, ठीक है ना, जैसे ही उसको परिपथ मिलता है, सर्किट मिलता है, फिर वो क्या करता है, वो डिस्चार्ज होता है, तो वहां से करंट लगता है। सेम यहां पर भी होता है, जितने भी धूल के कण, मतलब निगेटिव जो चार्ज होते हैं, जितने भी आपके धूल के कण होते हैं, वो एएसपी में इस प्रकार से आपका चिमनियों में लगाया, उसके नीचे यहाँ पर लगाया जाता है और ये घूमते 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 यहाँ पर बैठ जाते हैं। इन्हीं को ही हम एश कहते हैं।
राख। और ये जो ऐश होते हैं ना, फिर इसी से ब्रिक्स वगैरह एंड ऑल ये सारी चीजें बने। इनफैक्ट ऐसे क्षेत्र जहां पर ये इंडस्ट्रीज हैं वहां पे कंपल्शन भी किया गया कि आसपास के रेंज में जितने कंस्ट्रक्शन वर्क होंगे इसमें आपको इसकी आवश्यकता रहेगी या इस प्रकार के मटेरियल की आवश्यकता रहेगी, तो आप सीमेंट वगैरह एंड ऑल उसकी जगह जो है इन ऐश का प्रयोग करेंगे, राख का प्रयोग करेंगे। ऐसा कंपल्शन भी गवर्नमेंट ने रूल लेकर आया है, ठीक है। तो ये अनिवार्यता आवश्यक। दूसरा, जनसंख्या वृद्धि को स्थिर करना। बेटा ये तो इतना बड़ा रीजन है, मतलब हर कहीं आप इसको घुसा दो, कहीं पर भी आप अगर कुछ समस्या लिखनी है ना, मतलब क्यों है, तो आप घुसा दो जनसंख्या वृद्धि हर जगह। ऐसा कोई फायदा नहीं है जो जनसंख्या वृद्धि के कारण होगा, मुझे तो नहीं लगता। आपको होगा तो आप भले कह सकते हैं, तर्क कुतर्क कह सकते हैं, अरे नहीं सर ज्यादा जनसंख्या होगी तो हमारी पॉपुलेशन ज्यादा होगी सर, हम ज्यादा लोग, हम ज्यादा पावरफुल एंड ऑल। भैया प्लीज, जनसंख्या ज्यादा होना नुकसानदायक ही है, ठीक है। कुछ पॉजिटिव चीजें हो सकती कुछ, बट ओवरऑल जो है वो तो नेगेटिव मिलेगा आपको। मतलब मैं ये कह रहा हूं कि हो सकता है उसके दो पॉजिटिव पॉइंट होंगे, दो या तीन चीजें पॉजिटिव निकलेंगे, लेकिन वहीं दस उसके नेगेटिव निकलेंगे। आप जब एल्जेब्रिक करोगे आप उसको, मतलब जब आप तोलोगे ऐसे अच्छाइयां और बुराइयां या गुड पॉइंट्स नेगेटिव पॉइंट्स, तो गुड पॉइंट नीचे चला जाएगा, नेगेटिव ऊपर ही होगा। तो ओवरऑल में अगर देखोगे तो जनसंख्या समस्या ही है, नियंत्रित रखें अच्छी बात है, एक्स्ट्रा समस्या ये कभी भी फायदा नहीं हो सकता। तो जनसंख्या नियंत्रण जो है आवश्यक है। खाद्य आवास के लिए पेड़ों और वनों को काटना ना पड़े, क्योंकि पेड़ और वनों की कटाई से वायु प्रदूषण बढ़ रहा था। गाड़ी और दोपहिया वाहनों की जो ट्यूनिंग करी जाए, ये इंजन ट्यूनिंग होती है, आपने सुना होगा बेटा इसको कई बार, बी एस फोर याद आ रहा होगा किसी को, अगर बी एस फोर सुना होगा किसी ने तो। ये पहले एक बी एस थ्री से बी एस फोर इंजन हुआ और डायरेक्टली अब बी एस सिक्स हो गया। B S six, Bharat stage six, four के बाद सीधा सिक्स आया है, फाइव नहीं आया है। फोर के बाद सीधा आपका सिक्स आया है। इसमें क्या किया गया है, इंजन का परफॉर्मेंस, इंजन की वर्किंग एफिशिएंसी, इसको सुधारा जाता है, ट्यूनिंग करी जाती है ताकि ज्यादा फ्यूल का कंजम्पशन ना करे, या यूं कहें अधजुला धुआं, यानी कि कंजम्पशन जो हो रहा है, जो आपका कंबशन जो हो रहा है, फ्यूल जो कंज्यूम किया जाता है, कंजम्पशन किया जाता है इंजन के द्वारा, देन उसका बर्न होता है, यानी कि जो आपका कंबशन होता है, तो जो कंबशन प्रोसेस है वो कैसा हो, आपका प्रॉपर हो, उसके लिए हम इंजन की क्या करते हैं, ट्यूनिंग करते हैं। साथ ही साथ पब्लिक ट्रांसपोर्ट को बढ़ावा देते हैं। भैया इससे क्या फर्क पड़ता है, पब्लिक, पब्लिक ट्रांसपोर्ट, बट ये पता है एक बहुत बड़ा चैलेंज है इंडिया के लिए। रीजन इज दैट मैं समझ, देखो मतलब I just prefer public transport. Rarely ऐसा होता है कि मैं आ, कभी कार से या बाइक वगैरह से आना जाना करता हूँ। जनरली मैं ट्रेन प्रेफर करता हूँ जब मुझे दुर्ग से रायपुर आना हो एंड ऑल, या रायपुर दुर्ग एंड ऑल, जनरली मैं ट्रेन प्रेफर करता हूँ। रीजन इज दैट देखो दो तीन फायदे हैं। एक तो भाई पैसा कम लगता है, सबसे पहली बात, एकदम टू बी ऑनेस्ट, इसको सच्चाई स्वीकारने में कोई दिक्कत भी नहीं है। और इतना कम लगता है कि सोच भी नहीं सकते आप, मतलब बियॉन्ड ऑफ योर इमेजिनेशन, आप सोच भी नहीं सकते। <laughs> कमेंट करके जरा बताओ कितना लगता होगा, ठीक है, कमेंट करो, मैं बता देता हूं फिर। पैसा इसमें महीने का सुपरफास्ट का चार सौ रुपये लगता है एक महीने का, आने जाने का दोनों का। आप किसी भी सुपरफास्ट ट्रेन में बैठ जाओ, चार सौ दस या चार सौ पचास ऐसा समथिंग कुछ मिलता जुलता है। वहीं अगर एक्सप्रेस और लोकल ट्रेन में आते हो तो मात्र एक सौ दस रुपये, थोड़ा बहुत ऊपर नीचे होगा, होते रहता है, मात्र आने जाने का दोनों का। उतना तो तुम कहीं स्टेशन में उतरोगे ना और ऑटो बुक करोगे और बोलेगा कि भाई मेरे को वहां पे छोड़ दो, चार किलोमीटर तीन किलोमीटर का तुमसे डेढ़ सौ दो सौ रुपये ले लेगा एक बार का। ये पूरे एक महीने का आने का और जाने का बता रहा हूं मैं। अब तुम निकाल लो एक दिन का कितना, एक दिन का कितना, ये तुम निकाल लो। साठ मतलब मुश्किल से दो रुपये भी नहीं पड़ रहे हैं, ठीक है। तो इस प्रकार से आप पब्लिक ट्रांसपोर्ट का उपयोग करें। ये ट्रेन की बात करिए मैंने, बस में भी जैसे आप जाते होंगे तो एक मंथली पासेस वगैरह बनेगा तो उतना ज्यादा आपका खर्चा नहीं आता। प्राइवेट जब हम यूज करते हैं तो कंजम्पशन ज्यादा होता है। निर्धूम चूल्हा, सौर ऊर्जा तकनीक को प्रोत्साहित, मतलब ऐसे टूल्स, मतलब ऐसे आपके कुकिंग आइटम्स जो बहुत कम क्या करते हो, स्मोक जनरेट करते हो या एमिशन करते हो, मतलब जहां पर धुएं का उत्सर्जन कम से कम, निर्धूम यानी कि कम से कम धुआं, इस प्रकार की तकनीकों का हम उपयोग करें जिससे कम से कम धुआं का क्या हो, उत्सर्जन हो, ठीक है। इसके अलावा जो है इसको पाठ्यक्रम में शामिल करके बच्चों में इसके प्रति चेतना जागृत। देखो अभी के बच्चे लोग क्या करेंगे पता है, जैसे आप ही लोग की बात कर रहा हूं मैं, आप लोग पढ़ोगे जरूर, आप लोग रटोगे जरूर, बट बात वही इंप्लीमेंटेशन की आती है तो मुश्किल होता है, स्पेशली कॉलेज लेवल की बात तो मुश्किल ही हो जाता है। तो जो चीजें हैं इसको इसीलिए स्टार्टिंग में डाला जाता है, हमारा पर्यावरण, हमारा पर्यावरण एंड ऑल। तो जब हम इसको डालते हैं, जब हम इसको एनवायरनमेंट का सिलेबस को लोगों को, बच्चों को जब हम बताते हैं, तो ये डेफिनेटली उनके दिमाग में आता है कि हाँ हमको ये चीजें करनी है, हमको इन इन चीजों का ध्यान रखना है। सो इनको एनवायरनमेंट को सिलेबस में हमको ये सब तरीके और भी बहुत सारे टूल्स हो सकते हैं, बट ये सब आपके मेजर तरीके हैं। वृक्षारोपण अधिक से अधिक करें, इसे पेड़ों की कटाई ना करें, वृक्षारोपण अधिक से अधिक करें। तो ये सब आपने यहाँ पर देखा। अब आ जाते हैं इसी को कंक्लूड करना है, तो यहाँ पर आप लिख लो बेटा क्या क्या आपने टूल्स, क्या क्या आपने तरीके देखे। तो आप इसको लिख सकते हो अधिक से अधिक वृक्षारोपण, अधिक वन आवरण या वृक्षारोपण, फॉरेस्टेशन। आप कह सकते हो कारखानों में एएसपी का प्रयोग, ईएसपी क्या था, इलेक्ट्रोस्टैटिक प्रेसिपिटेटर का उपयोग, ठीक है ना। गाड़ियों में इंजन की ट्यूनिंग, गाड़ियों में इंजन की ट्यूनिंग, ऐसा। तो ये छोटी छोटी जो चीजें हैं इसको दो दो तीन तीन वर्ड्स में अपने को लिखने के बाद, ये देखो चार नंबर में इतना सफिशिएंट है, ये अपने यहाँ पर डाल दिया। This is for four marks, this is for two marks. Two में भी अगर ये सब चीज आते है तो एक एक लाइन लिख के अपने को छोड़ देना है, ठीक। And this is for long answer, यदि आपका पंद्रह नंबर आठ नंबर में आता है तो इस प्रकार से लिखने के बाद अपने को यहाँ पे फिनिश करना है, कवर करना है। तो एनवायरमेंट वाला सेक्शन यहाँ पे होता है फिनिश, यहाँ पर होता है समाप्त। आई होप आप सभी को ये चीजें समझ आई होंगी, पसंद आई होंगी। सेम फॉर आपको वाटर पोल्यूशन के लिए, नॉइज पोल्यूशन के लिए, ध्वनि प्रदूषण के लिए, uh, परमाणु या नाभिकीय प्रदूषण के लिए, ठोस अपशिष्ट, ठोस अपशिष्ट के लिए, तापीय प्रदूषण के लिए, ठीक है, ये सारी चीजें अपने को कवर करनी, तैयार करनी। यही पैटर्न होगा, क्या है, कारण क्या है, प्रभाव क्या है और नियंत्रण के तरीके, इन्हीं चार चीजों पर आधारित रखना। तो मिलेंगे ऐसी जल्द एक दूसरे सब्जेक्ट के साथ, दूसरे टॉपिक, दूसरे वीडियो के साथ। बने रहे हमारे साथ Competition Community के संग। थैंक यू सो मच। जय हिंद।